हेलो दोस्तों, नमस्कार। आप लोगों का एएस Learning यूट्यूब चैनल में स्वागत है। आज हम लोग कुछ EVs के क्वेश्चंस करेंगे जो यूपी टेट और supertet के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण साबित होंगे। चलिए बिना देरी किए हम लोग शुरू करते हैं वीडियो। पहला क्वेश्चन है इसमें कि वनोन्मूलन किसका प्रत्यक्ष कारण नहीं है। आपको बताना है कि वनोन्मूलन जो है किसका प्रत्यक्ष कारण नहीं है। जैव विविधता का नुकसान, शीर्ष मृदा अपरदन या वैश्विक जलवायु परिवर्तन या प्रजातियों का आक्रमण। वनोन्मूलन का अर्थ होता है वनों की कटाई या वनों का उन्मूलन, वनों की कमी। तो अगर आप पेड़ पौधे काटेंगे या पेड़ पौधों का नुकसान करेंगे तो जैव विविधता में परिवर्तन होगा, ये लाजमी है। शीर्ष मृदा अपरदन मतलब मृदा अपरदन ज़्यादा होगा और वैश्विक जलवायु परिवर्तन, जलवायु परिवर्तन में भी ये सहायक होगा वनोन्मूलन। तो इसका मतलब ये है कि प्रजातियों का आक्रमण, ये ऑप्शन जो है प्रजातियों का आक्रमण, ये आपका सही है क्योंकि ये प्रत्यक्ष कारण इसका नहीं है। चलिए दोस्तों आगे क्वेश्चन देखते हैं। दूसरा क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा शरीर का अंग भोजन के पाचन में भूमिका नहीं निभाता है? मतलब वो भोजन पचाने में सहायक नहीं होता है। आमाशय या यकृत, वृक्क या मुख। तो दोस्तों मुख में ही सबसे पहले आपके भोजन का पाचन शुरू हो जाता है। जब आप उसको चबाते हैं तो मुख से ही पहले शुरू होता है भोजन, उसके बाद ये आमाशय में जाता है और आमाशय में एच सी एल एक पाचक रस होता है, ये भोजन को तोड़ता है और पचाता है। यकृत से हिपैरिन नाम का एक एंजाइम निकलता है जो भोजन को पचाने में सहायता करता है। और दोस्तों यकृत जो है वो आपकी सबसे बड़ी ग्रंथि है, सबसे बड़ी ग्रंथि है शरीर में। और वृक्क जो है दोस्तों ये खून का, आपका रक्त जो है खून का शुद्धिकरण करती है, खून का शुद्धिकरण करती है। तो दोस्तों इसमें जो है कौन सा शरीर का अंग जो है वो भोजन के पाचन में भूमिका नहीं निभाता है? तो वृक्क दोस्तों ये भोजन के पाचन में भूमिका न निभाकर ये खून का शुद्धिकरण करता है। इसका मतलब सही जवाब वृक्क हो जाएगा। चलिए आगे देखते हैं दोस्तों अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सी विशेषता भारतीय संविधान द्वारा फ्रांसीसी संविधान से उधार ली गई है?
आपको बताना है फ्रांस से कौन सी सुविधा जो संविधान का जो विशेषता है वो उधार ली गई है। सरकार का संसदीय स्वरूप और कानून का शासन, समवर्ती सूची और मौलिक कर्तव्य, स्वतंत्रता, समानता और बंधुत्व, मौलिक अधिकार और प्रस्तावना। तो दोस्तों आपको बताना है इसमें कौन सा फ्रांस से लिया गया है। तो दोस्तों सरकार का ये जो पहला वाला है, सरकार का संसदीय स्वरूप और कानून का शासन, तो दोस्तों ये ब्रिटेन से लिया गया है, ये लिया गया है आपके ब्रिटेन के संविधान से। और समवर्ती सूची, जो समवर्ती सूची है, समवर्ती सूची ऑस्ट्रेलिया से लिया गया है। कहाँ से लिया लिया गया है? ऑस्ट्रेलिया से। और मौलिक कर्तव्य जो है ये रूस से लिया गया है, मौलिक कर्तव्य रूस से लिया गया है। मौलिक अधिकार और ये प्रस्तावना ये आपके अमेरिका से लिया गया है। कहाँ से लिया गया है दोस्तों? अमेरिका से। और बाकी जो बचा ये स्वतंत्रता, समानता और बंधुत्व, ये दोस्तों हमारे संविधान में फ्रांस के संविधान से इसको लिया गया है, फ्रांस के संविधान से। तो दोस्तों आपका राइट जवाब ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा। चलिए दोस्तों आगे चलते हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, लाल पांडा भारत के किन क्षेत्रों में पाया जाता है? लाल पांडा भारत के किन क्षेत्रों में पाया जाता है? तो दोस्तों लाल पांडा जो है वो आपके ये जो भारत का नक्शा है, इधर आपके सिक्किम में कुछ जगह पे पाया जाता है, दार्जिलिंग में पाया जाता है और मेघालय के कुछ क्षेत्रों में पाया जाता है। तो दोस्तों ये उत्तरी पूर्वी भारत में पाया जाता है और दक्षिणी पूर्वी चीन में कुछ हिस्सों पर पाया जाता है। तो उत्तरी पूर्वी भारत में पाया जाता है, इसका मतलब राइट जवाब ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा। लाल पांडा जो है ये सिक्किम का राजकीय पशु भी है, सिक्किम का राजकीय पशु है। ये दोस्तों मांसाहारी में वैसे गिना जाता है, लेकिन ज़्यादातर ये बांस के पत्तों को खाता है दोस्तों। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, पौधे जो एक खाद्य श्रृंखला में अपना भोजन बनाते हैं क्या कहा जाता है उनको? दोस्तों क्या कहा जाता है? उत्पादक कहते हैं, उपभोक्ता कहते हैं, या अपघटक कहते हैं, या फिर परिवहन कहते हैं। तो दोस्तों जो भोजन खुद बनाता है उसे उत्पादक कहते हैं। भोजन खुद बनाता है जो, जो भोजन दोस्तों खुद नहीं बनाकर केवल उपभोग करते हैं उसका, वो उपभोक्ता कहलाते हैं। उपभोग करने वाले उपभोक्ता कहलाते हैं। अपघटक जो होते हैं दोस्तों, जो मृत जीव होते हैं, मृत जीवों का अपघटन करके वातावरण का शुद्धिकरण करते हैं। मृत जीवों का अपघटन करके वातावरण का शुद्धिकरण करते हैं दोस्तों। और इसमें कह पूछ क्या रहा है आपका, भोजन बना सकते हैं। तो जो भोजन बना सकता है दोस्तों वो है उत्पादक। ऑप्शन नंबर पहला सही हो जाएगा। चलिए अगले अगला क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन खारे पानी की झील है? बताना है दोस्तों कौन सा खारे पानी की झील है। कोलेरू, सांभर, क्योंतसो या वुलर झील। तो कोलेरू झील जो है दोस्तों ये आंध्र प्रदेश में पाया जाता है, आंध्र प्रदेश के क्षेत्र में है, कावेरी और गोदावरी नदी के बीच में। सांभर झील जो है ये राजस्थान में आपका है, राजस्थान में ये खारे पानी की झील है दोस्तों, खारे पानी की झील है। और ये कोलेरू जो है ये मीठे पानी की झील है, मीठे की झील है। वुलर झील दोस्तों ये ये जम्मू कश्मीर में है, जम्मू कश्मीर में पाया जाता है। और ये ताज़े पानी की सबसे बड़ी झील है, ताज़े पानी की सबसे बड़ी झील है। क्योंसो झील ये ये लद्दाख में पाया जाता है दोस्तों, क्योंसो झील लद्दाख में है। पूछ रहा है इसमें कौन सा खारे पानी की झील है, तो खारे पानी की झील दोस्तों हो जाएगा सांभर, राजस्थान में पाया जाता है। ऑप्शन नंबर दो आपका सही है। अगला क्वेश्चन दोस्तों, मैसूर के पठार को कर्नाटक के पठार के रूप में भी जाना जाता है। मैसूर के पठार को कर्नाटक के पठार के रूप में जाना जाता है। पूछ रहा है दक्षिण कर्नाटक के पठार के रूप में या उत्तर कर्नाटक के पठार के रूप में या फिर पश्चिम या फिर पूर्व। तो दोस्तों मैसूर के पठार को हम लोग दक्षिण कर्नाटक पठार के रूप में जानते हैं। ऑप्शन नंबर पहला सही है। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, किस महाद्वीप में सबसे अधिक देश हैं? आपको बताना है दोस्तों किस महाद्वीप में सबसे अधिक देश हैं। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, कभी पूछा जा सकता है एग्जाम में। तो दोस्तों अमेरिका में, दक्षिण अमेरिका में चौदह देश पाए जाते हैं, यूरोप में चौवालीस देश दोस्तों, एशिया में अड़तालीस दोस्त देश और अफ्रीका में चौवन देश हैं। अफ्रीका महाद्वीप में चौवन देश हैं। तो आपको इस हिसाब से दोस्तों अफ्रीका में जो है, अफ्रीका महाद्वीप में सबसे अधिक देश हैं चौवन देश। राइट जवाब हो जाएगा अफ्रीका। चलिए दोस्तों आगे अगला क्वेश्चन देखते हैं।
दोस्तों, इसमें पूछा है किस महाद्वीप, किस संविधान संशोधन द्वारा नागरिकों के मौलिक कर्तव्य को भारत के संविधान से जोड़ा गया, भारत के संविधान में जोड़ा गया। तो दोस्तों चौवालीसवां संविधान संशोधन या बयालीसवां संविधान संशोधन, छियासीवां संविधान संशोधन या फिर उनहत्तरवां संविधान संशोधन। तो आपको बताना है मौलिक कर्तव्य को किस संविधान संशोधन के द्वारा भारत के संविधान में जोड़ा गया। तो दोस्तों इसमें चौवालीसवां संविधान संशोधन, चौवालीसवां संविधान संशोधन जो है दोस्तों, इसमें संपत्ति के अधिकार को ख़त्म करके, संपत्ति के अधिकार को ख़त्म किया गया चौवालीसवां संविधान संशोधन 1978 में, और इसको अनुच्छेद 300 ए में कानूनी अधिकार के रूप में सम्मिलित किया गया है। बयालीसवां संविधान संशोधन ये है दोस्तों मौलिक कर्तव्य का जो रूस से लिया गया है मौलिक कर्तव्य, उसको संविधान में जोड़ा गया बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा 1976 में। दोस्तों ये सरदार स्वर्ण सिंह समिति के द्वारा सिफारिश किया गया था, स्वर्ण सिंह समिति, स्वर्ण सिंह समिति। दोस्तों छियासीवां संविधान संशोधन यह है जो शिक्षा का अधिकार, मूल अधिकार छः से चौदह वर्ष के लिए बच्चों के लिए, ये अनुच्छेद 21 ए में जोड़ा गया। उनहत्तरवां संविधान संशोधन जो है इसमें आपको दिल्ली को राज, राष्ट्रीय राजधानी का दर्जा दिया गया, दिल्ली को आपको राष्ट्रीय राजधानी का दर्जा दिया गया और सत्तर सीट का विधानसभा और सात मंत्री परिषद, सात मंत्रियों की मंत्री परिषद इसमें गठित करने के लिए बताया गया। तो आपका राइट जवाब हो जाएगा मौलिक कर्तव्य को भारत के संविधान में किस संविधान संशोधन के द्वारा जोड़ा गया, तो ऑप्शन नंबर दो, बयालीसवां संविधान संशोधन। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन देखते हैं। पूछा है मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल, मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल संदर्भित करता है। मॉन्ट्रियल दोस्तों एक शहर का नाम है, यह है आपका दोस्तों कनाडा में, कनाडा देश में है मॉन्ट्रियल। वहाँ पे एक समझौता किया गया था उन्नीस सौ सतासी में, ओजोन परत जो है, ओजोन परत के संरक्षण के लिए। इसमें जो है ओजोन परत जो संरक्षण के लिए जो गैसें थी ओजोन परत को नुकसान पहुँचा रही थी, उनको उनकी कमी करने के लिए, उनके उत्सर्जन में कमी करने के लिए उन्नीस सौ सतासी में मॉन्ट्रियल में एक सम्मेलन हुआ था, वहाँ पे एक समझौता किया गया था। तो इसमें ऑप्शन दिया दे रखा है पदार्थ जो ओजोन परत को नष्ट करते हैं, अनुवांशिक रूप से संशोधित जीवन की जैव सुरक्षा या ग्लोबल वार्मिंग व जलवायु परिवर्तन, लगातार जैविक खाद। तो पूछा दोस्तों मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल्स क्या किससे संबंध या संदर्भित करता है, तो पदार्थ जो ओजोन परत को नष्ट करते हैं। ऑप्शन नंबर पहला आपका राइट जवाब हो जाएगा।
चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, भारत के चुनाव आयोग में उपचुनाव आयुक्त के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? बताना है उमेश सिन्हा या राजीव कुमार, दिनेश कुमार खारा या राकेश अस्थाना। तो दोस्तों राकेश अस्थाना जो इसमें है वो दिल्ली के दिल्ली के दिल्ली के पुलिस आयुक्त हैं। दिनेश कुमार एसबीआई, दिनेश कुमार खारा जो है एसबीआई के चेयरमैन हैं। उमेश सिन्हा जो दोस्तों ये हैं चुनाव आयोग, चुनाव उप आयुक्त, उप चुनाव आयुक्त। दोस्तों 2022 तक इनका कार्यकाल बढ़ा दिया गया है एक वर्ष के लिए। राइट जवाब हो जाएगा एक नंबर। अगला क्वेश्चन दोस्तों, कबड्डी किस देश का खेल है, राष्ट्रीय खेल? बताना है दोस्तों कबड्डी किस देश का राष्ट्रीय खेल है, भारत का, ईरान का, बांग्लादेश का या फिर पाकिस्तान का? तो दोस्तों भारत का तो हम लोग जानते ही हैं, भारत का राष्ट्रीय खेल है हॉकी। ईरान का दोस्तों, ईरान का खेल है कुश्ती, ये राष्ट्रीय खेल है ईरान का। बांग्लादेश का है दोस्तों कबड्डी, बांग्लादेश का राष्ट्रीय खेल है कबड्डी। और पाकिस्तान का भी राष्ट्रीय खेल है हॉकी। तो दोस्तों कबड्डी पूछा इसमें राष्ट्रीय खेल किस देश का है, तो ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा बांग्लादेश। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, निम्नलिखित मिलानों पर विचार कीजिए कि कौन सा इसमें से विकल्प जो है सही है या सही है। पूछा है नाइट्रेट्स जो है वो ब्लू बेबी सिंड्रोम से, ब्लू बेबी सिंड्रोम को प्रदर्शित करता है, arsenic knock knee syndrome, fluoride Blackfoot रोग या सही, सभी लोग सही हैं। तो दोस्तों नाइट्रेट्स की अधिकता के कारण ब्लू बेबी सिंड्रोम होता है और आर्सेनिक की अधिकता के कारण ये सही नहीं है। तो नॉकनी सिंड्रोम जो होता है, नॉकनी सिंड्रोम फ्लोराइड की अधिकता से होता है, इसमें जो है घुटने की बीमारी है। और ब्लैक फुट रोग जो है ये आर्सेनिक की अधिकता से होती है, जल में आर्सेनिक की मात्रा अधिक हो जाने के कारण ब्लैक फुट रोग हो जाता है। तो सही इसमें केवल एक है, नाइट्रेट्स ब्लू बेबी सिंड्रोम। अगला क्वेश्चन देखते हैं, वर्षा जल संचयन का मुख्य उद्देश्य किसका पुनर्भरण है? वसंत, कुआँ, नहर या फिर भूजल। तो दोस्तों वसंत तो एक ऋतु है, कुएँ में आप जल का संचयन कर सकते हैं, नहर में भी आप जल, जल ही रहता है नहर में, लेकिन वर्षा जल संचयन का मुख्य उद्देश्य जो है वो पुनर्भरण से नहीं, ये, ये संचयन से नहीं हो रहा है, बल्कि इसके भू, भूजल को, भूजल को फिर से बढ़ाने के लिए कर किया जा रहा है। तो वर्षा जल का मुख्य उद्देश्य जो है वो भूजल के बढ़ाने के लिए है, उसका लेवल को बढ़ाने के लिए है।
तो दोस्तों सही जवाब हो जाएगा भूजल। अगला क्वेश्चन देखते हैं, पहाड़िया जनजाति उत्तर प्रदेश में कहाँ रहती हैं? बताना है दोस्तों पहाड़िया जनजाति उत्तर प्रदेश में कहाँ रहती हैं? बहराइच में, ललितपुर में या पीलीभीत में या फिर सोनपुर सोनभद्र में? तो दोस्तों पहाड़िया जनजाति जो है, ये जनजाति से क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं दोस्तों, इसको स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, इंपॉर्टेंट बहुत है। पहाड़िया जनजाति जो है वो सोनभद्र में पाई जाती है, सोनभद्र में रहते हैं, विंध्य पहाड़ियों के तल तलहटी में सोनभद्र में रहते हैं। अगला क्वेश्चन दोस्तों, प्रकाश संश्लेषण के लिए पौधे का कौन सा भाग हवा से कार्बन डाइऑक्साइड लेता है? दोस्तों पौधे की जड़ें, स्टोमेटा, पत्ती की नसें या फिर पंखुड़ियाँ। बताना है दोस्तों प्रकाश संश्लेषण के समय जो होता है, जो कार्बन डाइऑक्साइड ग्रहण करते हैं पौधे, वो कहाँ से करते हैं? पौधे की जड़ से। दोस्तों ये तो मिट्टी के अंदर रहता है, पौधे की जड़ से हवा से ले नहीं पाएगा कार्बन डाइऑक्साइड। पत्ती की नसें, पत्ती के नसें से नहीं होती हैं, पंखुड़ियों से भी नहीं होती। दोस्तों स्टोमेटा से होते हैं, ये छोटे छोटे रिद्र रंध्र छिद्र होते हैं जो पत्तियों में होते हैं। क्लोरोफिल से इसके प्रकाश प्रकाश संश्लेषण के वक्त जो है कार्बन डाइऑक्साइड एब्जॉर्ब करते हैं, स्टोमेटा से रंध्रों में चले जाते हैं और वहाँ से ये आगे की ओर प्रोसेस होते रहते हैं। तो आपका राइट जवाब हो जाएगा स्टोमेटा। अगला क्वेश्चन दोस्तों, इनमें से किस नदी को ओडिशा का शोक कहा जाता है? बताना है दोस्तों ओडिशा का शोक किसे कहते हैं? तो दोस्तों दामोदर, गोदावरी, महानदी या रसीकुल्या। तो दोस्तों ओडिशा का शोक इसमें महानदी है। दामोदर आप बंगाल का शोक कहते हैं, दामोदर को बंगाल का शोक। रसीकुल्या भी उड़ीसा की एक छोटी सी नदी है दोस्तों। तो ऑप्शन नंबर आपका तीन सही हो जाएगा। अट्ठारह नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन कृत्रिम पारिस्थितिक तंत्र है? आपको बताना है कौन सा कृत्रिम पारिस्थितिक तंत्र है। तालाब, तालाब, खेत या वन या कोई नहीं। तो तालाब और वन दोस्तों ये प्राकृतिक प्राकृतिक तंत्र है, प्राकृतिक पारिस्थितिक तंत्र है। और खेत जो है दोस्तों ये कृत्रिम है, खेत जो है कृत्रिम है। तो आपका राइट जवाब हो जाएगा खेत, ऑप्शन नंबर दो। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सार्क का सदस्य देश नहीं है? आपको नहीं बताना है जो देश सार्क का सदस्य नहीं है। सार्क का फुल फॉर्म होता है दोस्तों साउथ Asian, South Asian Association, South Asian Association of Regional Cooperation. ये दोस्तों साउथ एशिया के कुछ आठ देशों का संगठन है जो सार्क कहलाता है। इसका मुख्यालय जो है काठमांडू में है। इसका मुख्यालय काठमांडू में है, इसका मुख्यालय नेपाल की राजधानी। और आठ देश जो हैं इसमें सम्मिलित हैं, उनका नाम मैं लिख रहा हूँ। मालदीव, श्रीलंका, मालदीव, श्रीलंका, भारत, पाकिस्तान, अफगानिस्तान, पाकिस्तान, अफगानिस्तान, उसके बाद नेपाल, भूटान और फिर बांग्लादेश। ये आठ देश दोस्तों सार्क के सदस्य हैं। तो आपको देखना है, बताना है कौन सा देश जो है वो सार्क का सदस्य नहीं है। तो आप इसे देख सकते हैं दोस्तों, इसमें म्यांमार नहीं शामिल है, इसका मतलब राइट जवाब आपका तीन हो जाएगा, तीन नंबर म्यांमार। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन देखते हैं। आपको बताना है U N F triple C का क्या अर्थ है। जलवायु परिवर्तन पर संयुक्त राष्ट्र फ्रेमवर्क सम्मेलन, जलवायु सहयोग पर सम्मेलन, जलवायु और समन्वय पर संयुक्त राष्ट्र फ्रेमवर्क सम्मेलन, या फिर सहकारिता और समन्वय पर संयुक्त राष्ट्र फ्रेमवर्क सम्मेलन। तो दोस्तों U N F triple C का फुल फॉर्म होता है United Nation, United Nation framework, framework convention, framework convention on climate change, climate change. तो दोस्तों इससे पता चलता है यह है जलवायु परिवर्तन पर संयुक्त राष्ट्र फ्रेमवर्क सम्मेलन। राइट जवाब हो जाएगा एक नंबर। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, आगे फिर मिलेंगे अगली वीडियो में। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों, और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें दोस्तों, इस चैनल को सब्सक्राइब करें करना ना भूलें, सब्सक्राइब करना ना भूलें, वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर दें अपने दोस्तों के साथ। और इसी के साथ धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you.